आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, अगर आप upstox डीमैट अकाउंट में किसी भी कंपनी के शेयर्स बाय करते हैं डिलीवरी में या फिर इंट्राडे में, तो आप स्टॉप लॉस का यूज़ कैसे करते हैं और स्टॉप लॉस यूज़ करने का आपको यहां पर बेनिफिट क्या देखने को मिलने वाला है, इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं। अगर आप स्टॉप लॉस यूज़ करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट वॉच करें। वीडियो अगर आपको पसंद आ जाती है तो लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो अब चलिए चलते हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर।
तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों, हम upstox में स्टॉप लॉस का यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो अब आपको पहले अपने upstox डीमैट अकाउंट को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस यहाँ पर शो हो जाएगा। स्टॉप लॉस का यूज़ करने के लिए पहले मैं आपको शेयर्स बाय कर कर दिखाने वाला हूँ, जब भी आप बेहतर तरीके से यहाँ पर समझ पाएंगे। तो पहले हम क्लिक करते हैं अकाउंट में और अपना बैलेंस हम चेक करते हैं कितना बैलेंस हमारे पास अवेलेबल है अभी के टाइम में। दोस्तों मेरे पास यहाँ पर पैसे अवेलेबल नहीं है तो पहले मैं पैसे यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के लिए ऐड फंड्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम पाँच सौ रुपये ऐड कर लेते हैं। तो पाँच सौ हमने एंटर कर दिए हैं, यूपीआई को सिलेक्ट कर लिया है, कंटिन्यू विद यूपीआई ऐप पे हम क्लिक करते हैं और फ़ोन पे को सिलेक्ट यहाँ पर कर लेते हैं। फ़ोन पे सिलेक्ट करने के बाद हम दोस्तों यहाँ से पहले ये पेमेंट सक्सेसफुल कर देते हैं। तो पेमेंट में यहाँ पे पे क्लिक कर कर सक्सेसफुल कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हमने पाँच सौ रुपये सक्सेसफुल ऐड कर लिए हैं। अब हम डन पे क्लिक कर देते हैं। डन पे क्लिक करने के बाद अब क्लिक करते हैं माई लिस्ट पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब बात करते हैं अगर किसी भी कंपनी के शेयर्स बाय करते हैं तो स्टॉप लॉस का यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो पहले हम सर्च करते हैं जिस कंपनी के शेयर्स हमें यहाँ पर बाय करने हैं। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों अभी हम शेयर्स बाय करने वाले हैं टाटा स्टील के, तो टाटा स्टील हम यहाँ पर सर्च कर लेंगे। टाटा स्टील सर्च करने के बाद हमारे सामने ये कंपनी आ चुकी है। अब इस पर हम क्लिक करेंगे इस तरह से। क्लिक करने के बाद हम सिंपली बाय पे क्लिक करेंगे और बाय पे क्लिक करने के बाद ऊपर हमारे सामने ऑप्शन है दो, एक है डिलीवरी का लॉन्ग टर्म का, यानी एक है इंट्राडे का यानी सेम डे का। तो हम अभी के टाइम में बाय करने वाले हैं पहले डिलीवरी में, तो लॉन्ग टर्म को हमने सिलेक्ट कर लिया है। क्वांटिटी में अपनी एक क्वांटिटी हमने एंटर कर दी है। अब बात करते हैं स्टॉप लॉस कैसे यूज़ करेंगे। दोस्तों स्टॉप लॉस पे दो ऑप्शन आपके सामने हैं, एक है स्टॉप लॉस मार्केट का, एक है स्टॉप लॉस लिमिट का। अगर आप चाहते हैं लिमिट लगाकर स्टॉप लॉस में बाय करना तो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस लिमिट को सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको ट्रिगर प्राइस अपना एंटर करना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी के टाइम में एक शेयर की प्राइस है एक सौ तेरह रुपये पिचानवे पैसे की, और हम चाहते हैं कि हमारा सिर्फ यहाँ पर पिचानवे पैसे का ही लॉस हो, इससे ऊपर लॉस हमें यहाँ पर नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पर एक सौ तेरह रुपये ट्रिगर प्राइस में एंटर कर देंगे और रिव्यू बाय ऑर्डर पे क्लिक करेंगे इस तरह से और सबमिट ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे और हम इसे यहाँ पर बाय कर लेंगे। अब दोस्तों हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पर लग चुका है। अब अगर ये शेयर डाउन होता है, डाउन होकर ये शेयर तेरह रुपये का आ जाता है तो हमारे शेयर्स ऑटोमेटिक यहाँ पर सेल हो जाएंगे। इस तरह से आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और स्टॉप लॉस का बेनिफिट आपको यही देखने को मिलने वाला है। स्टॉप लॉस से आपका बड़ा नुकसान होने से बच जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों, अगर ये शेयर यहाँ पर डाउन नहीं होता है और ये बढ़ जाता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये शेयर आ जाता है बढ़कर एक सौ पचास रुपये का। तो अब हमने जो स्टॉप लॉस लगाया था अपना एक सौ तेरह रुपये पे, तो वो हमें यहाँ पर चेंज करना है। चेंज करना हमें यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, जब भी हमें यहाँ पर Profit होने वाला है। तो चेंज करने के लिए अब हम क्लिक कर देंगे सिंपली मॉडिफाई पे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे सिंपली स्टॉप लॉस लिमिट पे और यहाँ पर हम अपना ट्रिगर प्राइस चेंज कर देंगे। जैसे कि अगर इसका प्राइस पहुँच गया यहाँ पर एक सौ पचास रुपये, तो हमें यहाँ पर अपना ट्रिगर प्राइस में एंटर कर देना है एक सौ पैंतालीस रुपये और हमें क्लिक कर देना रिव्यू पे और ये फिर से यहाँ पर पेंडिंग में चला जाएगा। अगर शेयर का प्राइस फिर से बढ़ता है तो फिर हमें इसे मॉडिफाई करना है, फिर हमें स्टॉप लॉस यहाँ पर अपना चेंज करना है। अगर शेयर बढ़ते रहता है दोस्तों फिर आपको स्टॉप लॉस चेंज करना चाहिए, जब भी आप पैसे यहाँ पर कमा पाएंगे। तो ये बेनिफिट दोस्तों आपको मिलता है स्टॉप लॉस लगाने का। अभी के टाइम में दोस्तों हमने यहाँ पर एक सौ तेरह रुपये स्टॉप लॉस लगा कर रखा है और आप देख सकते हैं कि ऑर्डर भी कंप्लीट है हमारा। We position पे क्लिक कर हम चेक कर सकते हैं अपनी पोजीशन, कितना Profit कितना लॉस है, वो सब हम यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ से आते हैं हम बैक। यहाँ से बैक आने के बाद अब हम क्लिक करते हैं ऑर्डर्स पे। ऑर्डर्स पे क्लिक करने के बाद आप स्क्रीन पर देख सकते हैं डिलीवरी में ये शेयर्स हमारे बाय हुए हैं और ये ऑर्डर भी सक्सेसफुल कंप्लीट है। और अब बात करते हैं दोस्तों, अगर हमें ये शेयर यहाँ पर सेल करना है और सेल करते समय हमें अपना स्टॉप लॉस लगाना है तो वो कैसे लगाएंगे। उसके लिए पहले आपको आ जाना है अपने ऑर्डर्स में। ऑर्डर्स में आने के बाद अपने शेयर पे क्लिक करेंगे इस तरह से और we position पे क्लिक कर देंगे आप इस तरह से और एग्जिट पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर आपके सामने ऑर्डर टाइप में चार ऑप्शन होते हैं। एक है आपके सामने मार्केट का, एक है लिमिट का, एक है एसएल लिमिट का, एक है एसएल मार्केट का। तो अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है लिमिट में तो आप सिलेक्ट कर लेंगे एसएल लिमिट को। अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है मार्केट में तो आप सेलेक्ट कर लेंगे एसएल मार्केट को। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं एसएल मार्केट को और ट्रिगर प्राइस में अपना अमाउंट हम यहाँ पर एंटर कर देते हैं। एंटर करने के बाद दोस्तों अब हम क्लिक करेंगे रिव्यू सेल ऑर्डर पे और यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं टाटा स्टील के शेयर हमारे फिर से ट्रिगर पेंडिंग में चले गए हैं। अगर शेयर्स डाउन होता है और डाउन होकर तेरह रुपये का आ जाता है तो शेयर हमारा ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। अगर डाउन नहीं होता है और ये शेयर्स बढ़ता रहता है तो हम दोस्तों अपने इस ऑर्डर को मॉडिफाई कर सकते हैं। सिंपली मॉडिफाई पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर इसे मॉडिफाई कर पाएंगे। जैसे कि ट्रिगर प्राइस में हमें अपना अमाउंट इंक्रीज़ कर देना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर शेयर आ जाता है एक सौ पचास रुपये का तो हम यहाँ पर एक सौ पैंतालीस रुपये एंटर कर देंगे और फिर हम क्लिक कर देंगे रिव्यू पे और ये मॉडिफाई हो जाएगा। ये बेनिफिट भी आपको मिलता है दोस्तों और इस तरह से आप पैसे भी कमा पाएंगे। तो अब हम यहाँ से बैक कर लेते हैं। यहाँ से बैक करने के बाद पहले मैं इसे कैंसिल यहाँ से कर देता हूँ और इसे यहाँ से सेल भी कर देता हूँ। सेल करने के बाद दोस्तों फिर मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप किस तरह से अब इंट्राडे में शेयर्स बाय करेंगे और कैसे आप स्टॉप लॉस का यूज़ करेंगे। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर हम इंट्राडे में किसी भी कंपनी के शेयर्स को बाय करते हैं और सेल करते हैं तो स्टॉप लॉस का यूज़ कैसे करेंगे। उसके लिए हम क्लिक करेंगे प्लस वाला आइकन पे। यहाँ पर हमें सर्च करना है जिस कंपनी के शेयर्स हमें इंट्राडे में बाय करने हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम सर्च कर लेते हैं येस बैंक को, तो येस बैंक हम सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद येस बैंक आ चुका है, इस पर क्लिक कर देंगे इस तरह से और हमारे सामने इसका कुछ इस तरह से ग्राफ आ चुका है। अब हम क्लिक करेंगे बाय पे।
बाय पे क्लिक करने के बाद इंट्राडे को सिलेक्ट कर लेंगे। इंट्राडे सेलेक्ट करने के बाद हमें नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर हमें अपनी क्वांटिटी एंटर करनी है जितनी हमें बाय करनी है। जैसे कि पाँच क्वांटिटी में हमें ये शेयर्स बाय करने हैं तो पाँच हमने एंटर कर दी है। अब हम क्लिक करेंगे सिंपली रिव्यू पे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये शेयर्स हमारे बाय हो गए हैं इंट्राडे में। अब हमें आना है ऑर्डर्स पे। ऑर्डर्स पे आने के बाद दोस्तों अब हमें इस पर स्टॉप लॉस लगाना है, तो उसके लिए हम इस पर एक बार क्लिक करेंगे इस तरह से और वी पोजीशन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ क्लिक करेंगे एग्जिट पे। तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है एस एल मार्केट, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ लिखा हुआ है ट्रिगर प्राइस, तो यहाँ पर आपको ट्रिगर प्राइस अपना एंटर कर देना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी के टाइम में एक शेयर की प्राइस है सोलह रुपये पच्चीस पैसे की और आपको लगता है कि शेयर यहाँ पर डाउन भी जा सकता है, तो आप अपना ट्रिगर प्राइस यहाँ पर एंटर कर देंगे। जैसे कि मैं चाहता हूँ अगर ये शेयर यहाँ पर पंद्रह रुपये पचास पैसे पे आ जाता है तो शेयर हमारा ऑटोमेटिक सेल हो जाना चाहिए, इससे ज़्यादा नुकसान हमें यहाँ पर नहीं चाहिए। एक शेयर अगर आपका पंद्रह रुपये पचास पैसे का आ जाएगा तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। अगर आप ट्रिगर प्राइस में ये अमाउंट एंटर कर कर रिव्यू सेल ऑर्डर पे क्लिक कर देते हैं इस तरह से, तो आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा ये यहाँ पर पेंडिंग में चला जाएगा। अगर ये शेयर का प्राइस इस पे हिट होता है तो ऑटोमेटिक शेयर्स हमारे सेल हो जाएंगे। अब अगर शेयर का प्राइस डाउन नहीं जाता है और ये जाता है ऊपर, तो फिर आपको दोस्तों अपना ये स्टॉप लॉस चेंज भी करना होता है, जब भी पैसा आप कमा पाएंगे। जैसे कि आप क्लिक कर देंगे मॉडिफाई पे, मॉडिफाई पे क्लिक करने के बाद अगर ये शेयर पहुंच गया यहाँ पर बीस रुपये का, तो फिर आपको ट्रिगर प्राइस चेंज यहाँ पर करना है। फिर ट्रिगर प्राइस में आप अमाउंट एंटर करेंगे उन्नीस रुपये या फिर करेंगे आप अट्ठारह रुपये और फिर रिव्यू पे क्लिक कर कर आप सबमिट पे क्लिक कर देंगे और ये फिर से पेंडिंग में चला जाएगा। अगर शेयर का रेट डाउन होता है और डाउन होकर आ जाता है अट्ठारह रुपये या फिर आता है उन्नीस रुपये, तो आपके शेयर सेल हो जाएंगे जो आपने स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाया है। अगर आपका शेयर डाउन नहीं होते और ये शेयर ऊपर जाते रहते हैं तो फिर आपको स्टॉप लॉस को यहाँ पर चेंज कर लेना चाहिए, क्योंकि इस तरह से ही दोस्तों आप यहाँ पर स्टॉप लॉस का यूज़ कर कर पैसे कमा पाते हैं।
तो इस वीडियो में मैंने आपको जानकारी दे दी है कि आप upstox में स्टॉप लॉस का यूज़ कैसे कर सकते हैं और इसके क्या-क्या बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो अब चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।